दोस्तों ये कॉइन है बोंक कॉइन, जिसने 2023 में काफ़ी सारे लोगों को मिलियनेयर बना दिया और इस कॉइन के बढ़ने का एक सबसे बड़ा रीज़न था यहाँ पर सोलाना की ब्लॉकचेन, क्योंकि सोलाना की ब्लॉकचेन ने यहाँ पर इसे सपोर्ट प्रोवाइड किया। उसके बाद इसके प्राइस में अच्छी खासी मूवमेंट देखने को मिली। अदरवाइज़ अगर आप इसका प्राइस देखेंगे 2023 में तो यहाँ पर अक्टूबर के मंथ तक इसके प्राइस में ज़्यादा कुछ भी मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा था। इसका प्राइस यहाँ पर छः ज़ीरो के लेवल पर ही बना था, लेकिन उसके बाद जो इसका प्राइस बढ़ा उसने यहाँ पर दो ज़ीरो को किल किया, टू फोर के लेवल पर गया। और अगर हम परसेंटेज बेसिस पर भी देखेंगे तो लास्ट वन ईयर में लगभग यहाँ पर सिक्स थाउजेंड परसेंट और अगर ऑल टाइम की बात करें तो लगभग यहाँ पर ट्वेल्व थाउजेंड परसेंट तक इसका प्राइस बढ़ा। तो किस प्रकार का मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिला है ये हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आने वाले टाइम में कुछ अदर ब्लॉकचेन के जो MEME COINS हैं वो भी इस प्रकार के बढ़ सकते हैं। 2024 की शुरुआत हो चुकी है, यहाँ पर कुछ ऐसे MEME COINS की रिक्वायरमेंट हम सभी को है हमारे पोर्टफोलियो में जो यहाँ पर बोंक की तरह परफॉर्मेंस को रिपीट कर सके। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे एवेलॉन्च ब्लॉकचेन की, जो यहाँ पर अब सपोर्ट भी प्रोवाइड कर रही है। उनके द्वारा कुछ ट्वीट्स भी किए गए हैं जहाँ पर उन्होंने कहा हुआ है कि हम यहाँ पर कुछ MEME COINS को बाय करते हुए भी नजर आ रहे हैं जो यहाँ पर एवेलॉन्च की ब्लॉकचेन पर बेस्ड है। तो उन कॉइन्स में हम आ जाते हैं दोस्तों जो आपको कैटेगरी वाइज भी देखने को मिल जाएंगे। Top AVX culture catalyst collection tokens by market capitalisation. यहाँ पर अगर हम सीएमसी पर देखें जो कैटेगरीज की लिस्ट है उसमें आपको ये टोकन्स देखने को मिलेंगे जिन्हें यहाँ पर एवीएक्स मतलब एवेलॉन्च के कल्चर कैटलिस्ट कलेक्शन में डाला गया है। यहाँ पर सबसे पहला जो कॉइन आपको देखने को मिलेगा वो है यहाँ पर सी ओ क्यू इनु। अगर हम सी ओ क्यू की बात करें, ये वही कॉइन है दोस्तों जिसके बारे में हम आपको सजेस्ट कर जरूर रहे हैं। मार्केट कैप के बेसिस पर ये इस ब्लॉकचेन की कैटेगरी में सबसे ऊपर है, जहां पर इसका जो मार्केट कैप है अभी के समय में वो 149 मिलियन डॉलर के ऊपर देखने को मिलेगा। साथ ही अगर हम बात करें यहाँ पर इसके प्राइस की तो लास्ट सेवन डेज में लगभग यहाँ पर बाईस परसेंट ये डाउन में आया हुआ है। अगर हम प्राइस की बात करें zero point triple zero double zero two one के लेवल पर ये ट्रेड कर रहा है। साथ ही अगर हम यहाँ पर इसके सप्लाई की बात करें तो ऑलमोस्ट 69 ट्रिलियन सप्लाई जो है वो यहाँ पर सर्कुलेशन में है। लास्ट एक मंथ की परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे लगभग यहाँ पर 400 परसेंट तक इसका प्राइस बढ़ा हुआ है। ऑल टाइम हाई से डाउन में चल रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पर अच्छा खासा ये बढ़ चुका है अगर हम लास्ट वन मंथ में देखें। इसके साथ ही अगर हम बात करें जो नेक्स्ट कॉइन इस लिस्ट में देखने को मिल रहा है, मार्केट कैप के बेसिस दस मिलियन डॉलर के ऊपर इसका मार्केट कैप है। लास्ट सेवन डेज में इसकी परफॉर्मेंस देखिए, किम्बो कॉइन है zero point triple zero two four के लेवल पर ये आ चुका है। अगर हम बात करें यहाँ पर इस कॉइन की अच्छी खासी मूवमेंट यहाँ पर इसके प्राइस में भी देखने को मिली है। लास्ट सेवन डेज में लगभग यहाँ पर थ्री थर्टी परसेंट बढ़ा हुआ है। अगला जो इस लिस्ट में कॉइन है वो है यहाँ पर जेको इनू, ये भी यहाँ पर अच्छा खासा मूवमेंट कर रहा है। इनमें से आपको बाय कौन सा करना चाहिए अगर हम बात करें, पहला जो कॉइन है सी ओ क्यू, यहाँ पर इसके बढ़ने के कई सारे रीजंस हो सकते हैं क्योंकि इसे एक्सचेंजेस पर अवेलेबल किया जा सकता है। मार्केट कैप के बेसिस पर ये 283 नंबर पर आ चुका है, इस वजह से भी यहाँ पर ये अब मार्केट में ग्रो हो सकता है। मतलब जिस प्रकार से आपने बोंक को देखा था बढ़ा जरूर था, अभी भी ये भी बढ़ा हुआ है, लेकिन ये जितने परसेंटेज बढ़ा हुआ है इससे भी ज़्यादा बढ़ सकता है अगर ये अवेलेबल होता है एक्सचेंजेस के ऊपर। एक और कॉइन है जिसका नाम भी यहाँ पर आपने मार्केट में अभी देखा होगा, हस्की नाम से ये आया हुआ है, जिसका प्राइस अभी काफ़ी ज़्यादा डाउन में। लास्ट सेवन डेज में अगर हम प्राइस की बात करें लगभग यहाँ पर 87% के आसपास इसका प्राइस भी बढ़ा हुआ है। लेकिन अगर हम इसके सप्लाई की बात करें, सप्लाई आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका दिया हुआ है, ऑलमोस्ट जो सप्लाई है वो यहाँ पर 100 ट्रिलियन है जो यहाँ पर सर्कुलेशन में देखने को मिलेगा। अगर हम यहाँ पर ऑल टाइम का इसका चार्ट देखें तो ऑल टाइम का चार्ट भी आप देख सकते हैं, ये अच्छा खासा ऊपर एक समय गया था, लेकिन उसके बाद काफ़ी ज़्यादा डाउन में, काफ़ी ज़्यादा डाउन में फिर यहाँ पर उठा और फिर से इसका जो प्राइस है वो यहाँ पर अब बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। मतलब यहाँ पर अगर हम ऑल टाइम की बात करें तो ऑल टाइम में ज़्यादा कुछ मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा। लास्ट वन मंथ में 165% यहाँ पर इसका प्राइस बढ़ा हुआ है। आप देख सकते हैं ये एवेलॉन्च की ब्लॉकचेन पर बेस्ड है। एवेलॉन्च यहाँ पर सपोर्ट जरूर कर रहा है, ये कह रहा है कि यहाँ पर हमारी फाउंडेशन के द्वारा इन MEME COINS को पार्ट ऑफ कल्चर ड्राइव के रूप में यहाँ पर पेश किया जा रहा है, जिस वजह से हम यहाँ पर इन्हें परचेस भी करते हुए नजर आ रहे हैं और इसी वजह से यहाँ पर इनके प्राइस में मूवमेंट देखने को मिल रहा है। चाहे अगर हम सी ओ क्यू की बात करें, हस्की की बात करें, सी ओ क्यू तो यहाँ पर पहले भी बढ़ा था, लेकिन हस्की यहाँ पर बढ़ रहा है जब यहाँ पर अनाउंसमेंट हुई है उसके बाद से भी। और उसके साथ ही सी बैग्स भी यहाँ पर एक और कॉइन है जो इस इकोसिस्टम पर बेस्ड है। तो इन कॉइन्स पर आपको फोकस करना चाहिए, मतलब ज़्यादा अमाउंट आपको नहीं लगाना है, कुछ अमाउंट भी अगर आप लगाते हैं, ऑलमोस्ट अगर आप यहाँ पर MEME COINS के लिए पोर्टफोलियो बना रहे हैं, ये आपका एक बड़ा पोर्टफोलियो है जिसमें कुछ परसेंटेज MEME COINS के लिए आप रख रहे हैं, तो पाँच से दस डॉलर, दस पंद्रह बीस डॉलर आप यहाँ पर लगा सकते हैं, क्योंकि अगर यहाँ से इसका प्राइस बोंग की तरफ बढ़ेगा तो एक आपको अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो ये कॉइन निकाल कर दे देंगे। सी ओ क्यू की अगर हम बात करें, मार्केट में आ चुका है, जिस प्रकार से मूवमेंट कर रहा है, अवेलेबल हो सकता है एक्सचेंजेस के ऊपर और वहाँ पर उसके प्राइस में जो मूवमेंट है वो देखने को मिल सकता है। तो आपको यहाँ पर थोड़ा रिसर्च करके, एनालिसिस करके ही इनमें इन्वेस्ट करना है। MEME COINS है, MEME COINS में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, इसके लिए आप खुद रिस्पॉन्सिबल है, तो थोड़ा सोच समझ कर ही यहाँ पर इन्वेस्ट करें। और कोई भी अपडेट के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएँ, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। Thank you.